Hello friends, welcome to our channel multi rose life. दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे भीगे badam ke fayde और भीगे बादाम ही क्यों खाने चाहिए। साथियों, हम इस चैनल में आपके लिए आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियां और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिसर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं, ताकि आप हमेशा स्वस्थ और खुशहाल रहें। यदि आप चाहते हैं कि हेल्थ से रिलेटेड जानकारियां आप तक पहुंचती रहें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। साथियों, वैसे तो बादाम के फ़ायदे अधिकतर सभी जानते हैं, पर अगर बादाम को भिगोकर खाया जाए तो उसके फ़ायदे और भी बढ़ जाते हैं। हर किसी को ये नहीं पता होता कि भीगे बादाम खाने से बादाम के फ़ायदे और भी बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों, इसीलिए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भीगे हुए बादाम के फ़ायदों के बारे में। बादाम अपने असीम स्वास्थ्य के फ़ायदों के लिए जाना जाता है। बादाम में ज़रूरी विटामिन और मिनरल्स होते हैं, जैसे vitamin E, zinc, minerals, calcium, magnesium और ओमेगा-3 फैटी एसिड से भरपूर होता है। लेकिन दोस्तों, इन सभी तत्वों का फ़ायदा उठाने के लिए बादाम के सेवन करने से पहले उसका छिलका उतार देना चाहिए। छिलके को उतारने के लिए रात भर पानी में भिगो दें और फिर सुबह इसका सेवन करें। और ऐसा इसलिए होता है कि जो बादाम का छिलका होता है उसमें टैनिन होता है, जो पोषक तत्वों के अवशोषण को रोकता है। और जैसे ही छिलका उतर जाता है तो बादाम अपने पूर्ण के साथ और भी फायदेमंद हो जाता है। भीगे बादाम पाचन क्रिया में मदद करते हैं और ये वसा के पाचन के लिए भी फायदेमंद होते हैं। इसके अलावा भीगे हुए बादाम आपके स्वास्थ्य के लिए और भी ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। 4 बादाम भिगोकर छिलका हटाकर पीसकर 1 चम्मच शहद में मिला लें। इस अनुपात को आप ज़्यादा मात्रा में भी बना सकते हैं। इसे चेहरे व जितनी रूखी सूखी त्वचा है उस पर मलें। आधे घंटे बाद धोएं और रात को बादाम के तेल की मालिश करें। रूखी त्वचा कोमल हो जाएगी और साथ ही खुजली भी दूर होगी। दोस्तों, बादाम रोगन को 1 चम्मच गर्म दूध में मिलाकर सुबह पीते रहने से कब्ज दूर होती है। भीगे बादाम को बारीक पीसकर चेहरे पर मलें। अंत में लेप करके 2 घंटे बाद धोएं। दोस्तों, इससे आपकी सुंदरता बढ़ती है। दोस्तों, बादाम में vitamin A, B, E, minerals, protein, कार्बनिक तत्व, लोहा, कैल्शियम, फास्फोरस, वसा होते हैं जो शारीरिक शक्ति बढ़ाते हैं। इसमें कार्बोहाइड्रेट और रेशा भी भरपूर होता है। 0% कोलेस्ट्रॉल होता है। इस तरह इसमें वो सभी तत्व मौजूद होते हैं जिनकी आवश्यकता हमारे शरीर को होती है। इसीलिए हृदय और मस्तिष्क दोनों की आवश्यकता है बादाम। बादाम शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, जिससे रोगों से बचाव होता है। पुरुषों की यौन शक्ति बढ़ाता है। बादाम वातनाशक है। बादाम में शक्ति मांस से अधिक होती है तथा मांस से जल्दी पचता है। दोस्तों, 5 बादाम रात को भिगो दे, प्रातः छील कर पीस लें। इसमें 1 चम्मच गुलाब का गुलकंद और आधा चम्मच पिसी हुई असगंध डालें।
सबको मिलाकर चाट लें और एक गिलास गर्म दूध पिएं। इससे आपका सारा शरीर मोटा, तकड़ा और बलिष्ठ हो जाएगा। दोस्तों, बादाम प्रोटीन का सोर्स है। दिन का आरंभ भीगे बादाम से किया जाए तो स्फूर्ति और ताजगी हर समय भरी रहती है। लेमन टी, कॉफ़ी, चाय पीने के बजाय सुबह बादाम ही खाया जाए तो बेहतर है। इससे ये कई रोगों से हमारी रक्षा करता है। कैंसर, दिल की बीमारियां और मोतियाबिंद जैसी बीमारियों से भी बचाता है। तो दोस्तों, ये हमने आपको बताया भीगे बादाम क्यों खाने चाहिए और भीगे बादाम के फ़ायदे। हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। ऐसी ही जानकारियाँ हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे।
Bye, take care, be happy. धन्यवाद।